मध्यप्रदेश का सबसे सुरमई और रमणीय स्थल के रूप में प्रसिद्ध कुकरु अपनी दुर्दशा पर आँसू बहा रहा है। पर्यटन स्थल के नाम से विकसित होने की अपार संभावनाएँ रखता है यह क्षेत्र, लेकिन शासन और प्रशासन की उदासीनता के कारण धीरे धीरे यहाँ विपरीत प्रभाव देखा जा रहा है। क्षेत्र में विभिन्न जनप्रतिनिधि समय समय पर विकास को लेकर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन क्षेत्र में विकास अब तक नहीं हुआ। करीब 30 किलोमीटर का मार्ग भी जर्जर खस्ताहाल है, तो वहीं कुकरु तक आने के लिए पर्यटकों को बड़े-बड़े गड्ढों का सामना करना पड़ता है, लेकिन उसके बाद भी प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा। यहाँ सुविधाओं के नाम पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे पर्यटन के क्षेत्र में विकास हो सके। बैतूल जिले के अंतिम छोर में यह पचमढ़ी जैसा एक स्थल है। यहाँ तमाम संभावनाएँ हैं, एडवेंचर की तमाम संभावनाएँ हैं, लेकिन इस ओर ध्यान नहीं दिया जाता। यही कहा जा सकता है कि चार दिन की चांदनी फिर अंधियारी रात, यही कहावत इस क्षेत्र में देखने को मिलती है। कभी कभार यहाँ पर कुछ अच्छा होने लगता है, उसके बाद अपने आप सब खत्म होने लगता है। बल्कि इस क्षेत्र में दूसरी बात यह भी है, औषधि के क्षेत्र में भी यह बहुत उच्चतम स्थान रखता है। यहाँ दुर्लभ जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं, तो वहीं आदिवासी लोग यहाँ अपने क्षेत्र में मंडी नहीं होने के कारण अचार की चिरौंजी, गुठली सहित अन्य जो वनोपज है उसको बाजार में बेच नहीं पाते। बिचौलियों के माध्यम से औने पौने दामों पर उन्हें बेचना पड़ता है। ऐसे में अगर यहाँ वन उपज मंडी शुरू हो जाती है तो क्षेत्र के लोगों के लिए तो विकास का एक मील का पत्थर साबित होगी।